Hello friends, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो आते हैं अंडर 150 और ऐसी किट भी बन जाती है ये आपकी, जो कि अगर कॉलेज गोइंग गर्ल्स होती हैं या वर्किंग वुमेन होती हैं, उनको कुछ ऐसे लाइट और हल्के प्रोडक्ट्स चाहिए होते हैं जो वो डेली यूज़ कर सकें और काफ़ी अफोर्डेबल भी हों। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारा जो प्रोडक्ट आता है वो है प्राइमर, जो कि हमारे बेस मेकअप के लिए काफ़ी ज़रूरी प्रोडक्ट होता है और इससे आपका मेकअप भी काफ़ी अच्छा बनता है। और ये इनसाइड का प्राइमर है, काफ़ी छोटू सा प्राइमर है। ये आपको मिलता है नाइन्टी फोर रुपीज़ में, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको मिल जाता है और इससे आपके पोर्स भी काफ़ी अच्छी तरह से मिनिमाइज भी हो जाते हैं। और ये ऐसा प्रोडक्ट है कि आप इसे अपने छोटे से बैग में या कोई किट में भी रख सकते हैं, इजी टू कैरी है। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है कंसीलर, जो कि ये है ब्लू हेवन का कंसीलर। काफ़ी अच्छा कंसीलर है। इससे आपके जितने भी पिगमेंटेशन मार्क्स होते हैं या अंडर आई ब्लैक होता है वो अच्छे से हाइड हो जाता है। इसमें आपको काफ़ी अच्छे शेड्स भी मिलते हैं। इसमें जो मेरा शेड है वो है टॉफ़ी और इसमें आपको लाइट डार्क सभी तरह के शेड्स मिल जाएंगे। अगर आपको कॉन्टोरिंग करनी है उसके लिए भी आपको डार्क शेड मिल जाएगा, आप वो भी ले सकते हैं। ये थोड़ा क्रीमी कंसिस्टेंसी का है और इसे मैंने बाय किया था वन ट्वेंटी रुपीज़ में, जो कि मैं समझती हूँ काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आपको अच्छा खासा प्रोडक्ट मिल जाता है। ये देखिए, ये इस तरीके का इसका शेड है, टॉफ़ी शेड, जो कि मेरे स्किन टोन के साथ काफ़ी मैच होता है, इसलिए मैंने इसे बाय किया था। अगर आपने कोई और शेड बाय करना है तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट है फाउंडेशन, जिसमें मैं रिकमेंड करूंगी ओलिविया पैन स्टिक और पैन केक के लिए, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे फाउंडेशन है और आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट मिल जाता है। ये फुल कवरेज फाउंडेशन है, आप दोनों में से कुछ भी बाय कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप इन दोनों में से कुछ भी अप्लाई करें आप अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लीजिए, क्योंकि ये थोड़ी ड्राई कंसिस्टेंसी के होते हैं। तो आप अगर अच्छे से अप्लाई करेंगे मॉइस्चराइज़र तो ये आपको ज़्यादा ड्राइनेस नहीं देगा, लेकिन जिनकी ऑयली स्किन है उनके लिए काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है। ये देखिए, इसमें जो मेरा शेड है ये है एलमंड, जो कि काफ़ी अच्छा शेड है। इसमें आपको बहुत सारे शेड रेंज मिल जाती है। ये इस तरीके की स्टिक आती है और इसे आप रोल करेंगे तो ये स्टिक ओपन होती जाएगी और ये इस तरीके का शेड आता है। ये देखिए, इस तरीके का शेड है जो कि काफ़ी अच्छा शेड है और हमारी स्किन टोन के साथ भी मैच हो जाता है। और अगर मैं आपको पैन केक दिखाऊं तो ये पैन केक भी मेरा ये एलमंड है, एलमंड शेड है इसका, और इसमें आपको ये स्पॉन्ज मिलता है जो कि मेरा काफ़ी अनटाइडी हो गया है यूज़ करने के बाद।
और ये काफ़ी अच्छा शेड है, इसमें आपको और भी शेड रेंज भी मिल जाएगी। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है कॉम्पैक्ट पाउडर, जो कि फेसेस कनाडा का कॉम्पैक्ट पाउडर है। मुझे ये काफ़ी अच्छा लगता है और ये ऑयली और ड्राई दोनों स्किन के लिए काफ़ी बेस्ट है और ये आपको मिलता है वन फोर्टी सेवन रुपीज़ में। और अगर आप लूज़ पाउडर लगाना चाहते हैं तो लूज़ पाउडर के लिए मेरे पास है इनसाइट का एचडी का लूज़ पाउडर। ये काफ़ी अच्छा लूज़ पाउडर है, आपके मेकअप में काफ़ी अच्छा ग्लो भी देता है, प्लस आपके जितनी भी स्वेटिंग हो रही होगी उसको भी काफ़ी अच्छे से मर्ज कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा शेड्स भी मिल जाएंगे। इसे मैंने बाय किया था वन थर्टी फाइव रुपीज़ में, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल रेंज है। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है ब्लशर, जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप इनसाइट का ब्लशर लीजिए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल ब्लशर है और काफ़ी इजी टू अप्लाई है। इसमें जो मेरा शेड है ज़ीरो टू रसबेरी जिलेटो, ये काफ़ी अच्छा शेड है। इसमें आपको बहुत सारी शेड रेंज भी मिल जाएगी, लाइट टू डार्क भी मिल जाएगी और ये काफ़ी अच्छा शेड है। और ये काफ़ी इजी टू अप्लाई है क्योंकि ये थोड़ा क्रीमी कंसिस्टेंसी का है, जो कि आजकल क्रीमी ब्लशर्स का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है। ये देखिए काफ़ी इजीली अप्लाई भी हो जाता है और इसका पिगमेंटेशन भी काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन है, आप ये देख सकते हैं। काफ़ी आराम से ये अप्लाई भी हो जाता है और आप कहीं पर भी आपको इसकी ब्रश की भी ज़रूरत ना हो तो आप अपने फिंगर से भी इसे आराम से अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेरा प्रोडक्ट है वो है इनसाइट का हाइलाइटर, जो कि काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है। तो मैं समझती हूँ कि ये इनसाइट के जो ब्लशर और हाइलाइटर की जो रेंज है ये काफ़ी अच्छी रेंज है। ये भी क्रीमी कंसिस्टेंसी का है। इसमें जो मेरा शेड है ज़ीरो थ्री एंजेलिक ब्यूटी, ये काफ़ी अच्छा शेड है। इसमें भी आपको डार्क, लाइट, सिल्वर, मेटालिक हर टाइप के शेड मिल जाएंगे, जो कि आपके स्किन टोन को काफ़ी हाईलाइट करेंगे। अच्छा टेक्सचर है, काफ़ी क्रीमी टेक्सचर है और आप देख सकते हैं कि इसका पिगमेंटेशन भी काफ़ी अच्छा है। हल्के से टच में ही ये काफ़ी अच्छा शाइन देता है और कोई भी इसमें शिमरी पार्टिकल्स नहीं है, आपकी स्किन में काफ़ी अच्छा ग्लो भी देगा। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है आई शेडो, जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगी। स्विस ब्यूटी का ले लीजिए या मार्स का ले लीजिए, दोनों आई शेडोज़ काफ़ी अच्छे आई शेडोज़ हैं। लेकिन स्विस ब्यूटी का ये जो मैं आपको आई शेडो दिखा रही हूँ ये मिनिमम रेंज का है, लेकिन इसका प्राइस है टू हंड्रेड टू, जो कि आपको काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट मिलता है। अगर आप थोड़े से भी ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करते हैं एक अच्छी चीज़ में तो आपको लॉन्ग लास्टिंग चीज़ मिलती है और इसका पिगमेंटेशन भी काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन है। इसमें आपको काफ़ी अच्छी शेड रेंज भी मिल जाती है और काफ़ी अच्छे कलर्स भी मिल जाते हैं। इसमें जो मेरा शेड है ये है ज़ीरो थ्री और इनका पिगमेंटेशन भी काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन है। मुझे ये आई शेडो काफ़ी अच्छे लगते हैं स्विस ब्यूटी के और इसे आप एज अ हाइलाइटर भी यूज़ कर सकते हैं, एज अ अपने आई शेडो के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं आपको इनका हाईलाइटिंग इफेक्ट दिखाऊं तो ये देखिए इनके काफ़ी अच्छे शेड आता है। ये देखिए काफ़ी शिमरी लुक आता है इनके आई शेडोज़ में और काफ़ी अच्छा ग्लॉस भी आता है, जो कि आपकी स्किन को काफ़ी अच्छा हाईलाइटिंग बनाता है, स्पेशली फेस्टिव सीज़न में या वेडिंग सीज़न में। आप कुछ भी अप्लाई कर लीजिए, आपकी स्किन को काफ़ी अच्छा हाईलाइट भी करेगा। तो मैं बात कर रही हूँ आईलाइनर की, जो कि मैं रिकमेंड करूँगी आपको लैक्मे का और मार्स का आईलाइनर के लिए। ये दोनों आईलाइनर्स काफ़ी अफोर्डेबल आईलाइनर्स हैं और काफ़ी अच्छे आईलाइनर्स हैं। अगर मैं लैक्मे की बात करूँ तो ये थोड़ा वाटरप्रूफ नहीं है, लेकिन अगर मैं मार्स की बात करूँ तो ये वाटरप्रूफ है। मार्स का आईलाइनर आपको मिलता है वन फिफ्टी रुपीज़ में और लैक्मे का आईलाइनर मिलता है आपको वन थर्टी रुपीज़ में। लेकिन लॉन्ग लास्टिंग है दोनों की, जो पिगमेंटेशन है दोनों का पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन है और काफ़ी इजी टू अप्लाई है। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है मस्कारा, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ ब्लू हेवन का मस्कारा। ये भी काफ़ी अच्छा मस्कारा है, अगर आप अफोर्डेबल रेंज में देखना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा है। ये आपको मिल जाता है वन फोर्टी सिक्स या वन फिफ्टी रुपीज़ में। और ये ऐसा मस्कारा है कि आप इसे डेली यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन आपके आई को ज़्यादा हैवी लुक नहीं देता है और आपको फील में भी नहीं होता है कि आपने कुछ लगाया हुआ है। ये काफ़ी लाइट वेट है, लेकिन ये वाटरप्रूफ नहीं है। अगर आप वाटरप्रूफ मस्कारा देखना चाहते हैं तो आप दूसरे प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, लेकिन अगर आप वैसे ही नॉर्मल अगर मस्कारा लेना चाहते हैं तो आप इसे रिकमेंड कर सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छा मस्कारा है। उस बेसिस पे कि अगर आपने इसे डेली अप्लाई करना है और थोड़ी देर के लिए अप्लाई करना है तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है काजल, जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगी फेसेस कनाडा का काजल। जी काफ़ी अच्छा काजल है और काफ़ी डार्क पिगमेंटेशन है इसका, जो कि आपकी आईज़ को काफ़ी अच्छा इन्हेंस भी करता है। वाटरप्रूफ है, ये आपको मिलता है वन ट्वेंटी थ्री रुपीज़ में, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल रेंज है। इसका पिगमेंटेशन भी काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन है, इसमें आपको वन स्ट्रोक में काफ़ी अच्छा कलर भी मिलता है। ये देखिए काफ़ी अच्छा है और हल्का सा भी अप्लाई करने पर काफ़ी डार्क सा आता है कलर इसका, जो कि लॉन्ग लास्टिंग भी है। मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है लिपस्टिक, जिसमें मैं आपको तीन चार ऑप्शंस दिखाऊंगी। अगर आपको जोन सी भी अच्छी लगती है आप वो बाय कर सकते हैं। फर्स्ट है ब्लू हेवन की लिपस्टिक, जो कि आपको मिलती है वो लिक्विड लिपस्टिक, काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है, लेकिन ये थोड़ी ड्राई रहती है। तो अगर आप अपने लिप्स को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लेंगे, लिप बाम लगा लेंगे तो ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग रहेगी। इसमें जो मेरा ये शेड है ये है इलेवन शेड, ये काफ़ी न्यूड शेड है और स्पेशली कॉलेज गोइंग गर्ल्स के लिए या वर्किंग वुमेंस के लिए जिनको लाइट शेड्स अच्छे लगते हैं, ये इस टाइप का शेड आता है, जो कि काफ़ी अच्छा शेड है। मैं समझती हूँ कि ये लाइट कलर का जो शेड होता है सभी ड्रेसेस के साथ चल जाता है। ये आपको मिलती है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल रेंज आती है। इसमें और भी कलर्स मिल जाते हैं, सभी डार्क लाइट सभी शेड्स आते हैं। और नेक्स्ट लिपस्टिक है मेरी इनसाइट की लिपस्टिक। ये दो लिपस्टिक्स मैं आपको दिखा रही हूँ, एक है बुलेट लिपस्टिक और दूसरी है लिक्विड लिपस्टिक। ये दोनों लिपस्टिक आपको एटी फाइव नाइन्टी रुपीज़ में आराम से मिल जाएंगी। इसमें जो मेरा शेड है ये है ए फाइव और दूसरे में जो मेरा शेड है वो है थर्टीन।
लिक्विड लिपस्टिक है, ये भी काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है और ये काफ़ी देर तक इसका स्टे रहता है। ये आपकी जल्दी से रिमूव नहीं होती है। इसमें ये शेड काफ़ी अच्छा शेड है। ये इस टाइप का शेड आता है जो कि ज़्यादातर जो फेयर कॉम्प्लेक्शन वाले होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा शेड है। और जो मेरी नेक्स्ट लिपस्टिक है जो है ए फाइव, ये थोड़ा रेड शेड आता है जो कि आजकल रेड शेड काफ़ी ट्रेंड में है। तो ये आपको इस टाइप का शेड मिल जाएगा, आपके हर आउटफिट के साथ मैच हो जाएगा। और जो लिपस्टिक का जो पिगमेंटेशन है ये काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन है, काफ़ी देर तक इसका स्टे बना रहता है और आपके लिप्स को ड्राई भी नहीं होने देता है। और मेरी लास्ट लिपस्टिक है मार्स की लिपस्टिक, जो कि काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है। ये आपको 150 की रेंज से थोड़ा ऊपर जाना पड़ेगा। ये आपको मिलती है वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ की लिपस्टिक, जो मैं समझती हूँ अगर हम 10-20 रुपये भी अगर बढ़ा लेते हैं और हमें कोई अच्छी चीज़ मिलती है या अच्छी क्वालिटी की और अच्छी क्वांटिटी की, तो हमें उसमें थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना चाहिए। मुझे ये लिपस्टिक पर्सनली काफ़ी अच्छी लगती है और ये काफ़ी क्रीमी लिपस्टिक है। इसका टेक्सचर भी काफ़ी क्रीमी है और इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे शेड्स भी आते हैं। इसमें जो मेरा शेड है ये है 23, जो कि काफ़ी अच्छा शेड है और काफ़ी लाइट कलर का शेड है। ये देखिए, ये काफ़ी पिंकिश टोन में जाता है। अगर आपको थोड़े डार्क शेड्स अच्छे लगते हैं तो आप वो भी देख सकते हैं। ये देखिए, इस टाइप का शेड है जो कि पिंकिश टोन में आता है, जो कि समर्स में काफ़ी कूलिंग इफेक्ट देता है और हमारी सभी आउटफिट्स के साथ मैच भी हो जाता है। तो ये ऐसी लिपस्टिक हैं जो कि आप अफोर्डेबल रेंज में आराम से बाय भी कर सकते हैं, कैरी भी कर सकते हैं और डेली बेसिस पे अप्लाई भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने जो भी आपको प्रोडक्ट्स दिखाए हैं, मुझे उम्मीद है कि ये काफ़ी अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स हैं और काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स हैं और जो कि हमारे मेकअप को भी अच्छा बनाते हैं और हम इसे डेली यूज़ में भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आ जाते हैं और आपको सभी वेबसाइट पे ये अवेलेबल भी हो जाएंगे। तो इस उम्मीद से कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो प्लीज़ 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 इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye.